कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि जब अमेरिका में क्राइम्स बढ़ते ही जा रहे थे तब वहां की सरकार ने नए प्राइवेट जेल्स बनवाई जिन में से एक था टर्मिनल आइलेंड जहां इलीगल रेस चलाई जाती थी और उसे लाइब ब्राडकास्ट भ करीब होता है पर तब ही उसके कार के सभी हथ्यारों को डी एक्टिवेट कर दिया जाता है जिससे वो ने इस्तिमाल नहीं कर पाता वहीं पीछे से दूसरी कार में जो नाम का एक शक्स होता है वो भी इस रेस को जीतना चाता है इसलिए जो फ्रेंकिनस्टाइन की कार को टक जेंसन काम खत्म करके घर आता है और अपनी पत्नी से मिलने के बाद वो अपनी बेटी के पास जाता है तबी किचन में जेंसन की पत्नी पर कोई हमला कर देता है थोड़ी देर बाद जब जेंसन की चन में आता है तो वो देखता है कि उसकी पत्नी मर चुकी है उसी समय पीछे पर गाड आकर उन्हें अलग कर देते हैं इसके बाद जेंसन को जेल की वार्डन के पास ले जाए जाता है वार्डन जेंसन से कहती है कि जिन लोग उन्हें तुम्हें मारा है वो बहुत खतरनाक है यहां से जाने के बाद वो तुम्हें जान से मार देंगी जेंसन की फाइल द वॉर्डन उसे फ्रेंकिनस्टाइन के बारे में बताती है कि कार रेस के दौरान उसका पूरा चेहरा जल चुका था, इसलिए वो हमेशा मास्क पहन कर रखता था, और वो लोग ये बात नहीं जानते कि पिछली रेस के बाद आपरेशन के दौरान उसकी मौत हो गई, जेंसन उसकी बात नहीं मानता, वो से इंकार कर देता है, वॉर्डन उसे बताती है कि तुम्हारी बेटी को किसी और ने एडॉप्ट कर लिया है, वो कहती है कि अगर तुमने ये ओफर मना किया तो तुम्हारी बेटी हमेशा किसी और को पिता गएगी, ये सारी बाते सुनन वो जितने लोगों को मारता है, उतने कट्स वो अपने चेहरे पर बनाता है, कोच जेंसन को बताता है कि इस रेस के तीन स्टेजिस रहेंगे, पहली दो स्टेजिस में बस तुम्हें अपने आपको बचाते हुए फिनिशिंग लाइन तक पहुचना है, और आखरी रेस तुम् के हाथों पर सेंसर्स लगाए गए हैं, उन सेंसर्स को देखकर जेंसन को याद आता है कि जिस आदमी ने उसके घर पर हमला किया था, उसने भी ऐसे सेंसर्स पहने हुए थे, अब रेस का पहला दिन आ जाता है, वाडन जेंसन को फ्रेंकिनस्टाइन के कपड़े और मास्क पेना कर तैयार करती है, फ्रेंकिनस्टाइन को देखकर सभी कैदी बहुत खुश हो जाते हैं, अब सभी कैदियों को उनकी गाड़ी के पास लाए जाता है, उसी समय वहाँ एक बस आती है, उसमें से बहुत सारी लड़किया निकलती है, ये भी कैदी है, इन्हें दूसरी जेल से यहां लाए जाता है और पार्टिस्पेट करवाय जाता है, ये लड़किया नैविगेटर का काम करती है, और लड़किया रहने से शो की टियार पी और भी बढ़ती है, ऐसे जिनसन की गाड़ी में केस आकर बैठ जाती है, जो फ्रेंकिनस्टाइन की पुरानी साथी कुछी देर में रेस शुरू हो जाती है जिसका लाइब डॉडकास्ट भी किया जाता है जिसमें धुपर iloge इने देंग रहे हें रेस शूरू होने के बाद थोड़ी देर बाद जेंसन सबसे आगे हो जाता है पर तबी जो उस पर हमला करنا शुरू कर देता है वो उसकी कार को बार बार टकर मारता है, थोड़ा आगे बढ़ने के बाद उन्हें रास्ते पर तलवार और ढाल दिखाई देती है, केज बताती है कि अगर तुमने तलवार चुना तो तुम्हें बहुत सारी गोली और बारूद मिलेंगे, और अगर तुमने ढाल चुना तो तुम्हें पेट ये बाद जानकर कोच हैरान हो जाता है तब ही जो की गाड़ी पर दूसरा ड्राइवर हमला करता है जिस वजे से जेंसन बच जाता है ऐसे एक शक्स जेंसन पर भी हमला करता है वो जेंसन की तरफ देखकर हाथ का इशारा करता है ये देखकर जेंसन को याद आता है कि उस आद जाता है और इन दोनों के बीच में फ़ाइटिंग शुरू हो जाती है जेंसन उस ड्राइवर को जान से मारने वाला होता है कि तब ही एक पुलिस आफिसर आकर जेंसन को बिहोश कर देता है यहां से खानी फ्लैश बैक में जाती है और यहां पर हमें पता चलता है कि वॉर्ड पर जेंसन जान बुझकर सबसे पीछे रहता है। जेंसन सबसे आगे था। इसलिए कोच और केस उसे ढाल चुनने को कहते हैं। जेंसन किसी की नहीं सुनता और तलवार चुनता है। ये ट्रक सभी गारियों पर हमला कर देता है और एक एकर के मॉंस्टर ट्रक सभी को मार रहा होता है। उसी समय जेंसन कोच को जे से उसकी बात करवाने को कहता है। जेंसन जो से कहता है कि हमें मिलकर इस ट्रक का सामना करना होगा। जो भी इस बात के लिए माण जाता है। ये दोनों मिलकर उस ट्रक को दोनों तरब से घेर लेते हैं और ट्रक ड्राइवर का ध्यान भटकाने की कोशिश करते हैं तोड़ा आगे जाने पर ये दोनों इसकल पर उनकी कार टच करते हैं जिससे वहाँ से भाले ट्रक के सामने आ जाते हैं और वो ट्रक पूरी तरह से दूसरी तरफ वार्डन को बहुत गुसा आ रहा होता है, क्योंकि जेंसन अब उसके लिए खत्रा बनता जा रहा है, वो पुलिस ओफिसर को जेंसन को मारने का ओर्डर दे देती है, अगले दिन पुलिस ओफिसर जेंसन की कार में एक बॉम फिट कर देता है, और अब फाइनल गाड़ी में बैठता है, तो केस उसे बताती है, कि मुझे वार्डन ने कहा है, कि अगर तुम रेस जीतने वाले होंगे, तो मैं तुम्हें रेस जीतने ना दूँ, केस की बातों से जेंसन को अंदाजा हो जाता है, कि वार्डन उसे रेस जीतने नहीं देगी, थोड़ी दे बार डेथ रेस का आखरी पड़ाओ शुरू हो जाता है जेंसन जो से आगे जा रहा होता है वो बहुत स्पीड में अपनी गाड़ी चलाता है जेंसन तलवार और धाल दोनों हासिल कर लेता है पर जब वो उन्हें इस्तिमाल करने की कोशिश करता है तो वो काम नहीं करती और उन्हें जयंसन की गाड़ी के सभी हत्यारों को डीक्टिवेटे कर दिया था वहाई जो के हत्यार सही चल रहे होतें पर हमला लांका होता है इसी वहां से गाइब हो गई है उसी समय उन्हें पता चलता है कि ये दोनों गाड़ियां जेल से बाहर जा रही है मतलब जो और जेंसन भागने की कोशिश कर रहे हैं वाड़न देखकर परिशान हो जाती है और बहुत धर भी जाती है वो लाइब ब्रॉडकास को रुखवा देती ह वाड़न हिलिकॉप्टर को उनका पीचा करने को कहती है साथ ही बहुत सारे गाड़्स भी उनकी गाड़ी का पीचा कर रहे होते हैं जो और जेंसन साथ में मिलकर उन पुछी देर में जेंसन और जो जेल का मेन गेट तोड़ कर बाहार निकल जाते हैं पर हेलिकॉप्टर अभी भी उनका पीछा कर रहे होते हैं इसलिए दोनों अपने अपने रास्ते बदल लेते हैं थोड़ा आगे जाने पर जेंसन कार से कूछ जाता है उसकी नेविगेटर स से चले जाते हैं ड्रेन में जो कहता है कि मैं यहां से सीधा मियामी जाऊंगा जेंसन कहता है कि मैं अपनी बेटी से मिलने जाऊंगा और फिर मैं तुम्हारे पास मियामी आऊंगा वहीं पुलिस आफिसर वार्डन को बधाई देता है क्योंकि आज की शो की टी आरपी सबस ज्यादा आई होती है लिस ओफिसर कहता है किसी ने आपके लिए गिफ्ट भी बेजा है जब वार्डन उस गिफ्ट को खोलती है तो उसमें वही बॉम होता है जो उसने जिंसन की कार में लगाया था तबी एक बहुत बड़ा धमाका होता है और वार्डन की मौत हो जाती है अपनी बेटी से भी मिलवाता है और इसे के साथ एक कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है इस कहानी के और भी पार्ट्स है जिनके लिंक्स हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये हैं ये फिल्म सन 2008 में रिलीज हुई थी आयम डिवी पर इसकी रेटिंग है 6.3 इस फिल्म का ब झाल